नमस्कार दोस्तों कैसे हैं दोस्तों आप दोस्तों आप सभी के लिए एक खुश खबरी है दोस्तों कतर एर्वेज में कतर एवेशन सर्वेसिस के अंदर एक जॉब निकली है जोकि लोडर की जॉब है यह जॉब विदेश में है कतर देश में है और दोहा एरपोर्ट पर है जी हाँ दोस्तों यह जॉब विदेश में है और जो भी लोग विदेश जाने के इच्छुक हैं विदेश में काम करने के इच्छुक है इस जॉब में अपलाई कर सकते हैं दोस्तों लोडर की जॉब है इसके अंदर दोस्तों 30 से 40 के बीच सेलरी होती है और रहना खाना कंपन का होता है ठीक है बाकी डीटेल में आपको अगली वीडियो में बता दूँगा और इसमें आपको पासपोर्ट रिज्यूम कवर लेटर की जरूत होगी और अगर पहले से ही आप किसी एरोपोर्ट पर काम कर रहे हैं तो वहां के भी डॉकमेंट इसमें आप लगा सकते हैं तो सिंपल प्रोसेस है दोस्तों कोई कहीं जाने के जुरूत नहीं है आप अपने फोन से घर बैठे ही इसके लिए अपलाई कर सकते हैं किस तरीके से जॉब ढूननी है यह कौन से वेबसेट को जाना मैं आपको बता देता हूं दोस्तों ठीक है सबसे पहले आपने मोबाइल के किजिए गूगल के अंदर सर्च बार में जाएए वहाँ पर कतर एविएशन करियर्स लिखिए और सर्च कीजिए ठीक है जो यह सबसे पहले वेबसेट खुलती कतर एर्वेस की कतर एवेस करिया स्थिक है इसके अंदर जो सर्क जोब्स लिखा हुआ आप इसके अंदर जाएगी ठीक है यह उपर एक pop-up आता है इसको cross कर दी हटा दीजिए आप ठीक है उसके बाद ये नीचे सभी jobs लिखी होती है तो वो jobs कौन सी है मैं आपको लिखके बता देता हूं आप यहां सर्च बार में जाएगे यहां पर लिखे ground handling agent यहां पर ground handling agent लोडर को कहा जाता है दोस्तों और आप सर्च कर दीजिए और यहां आपको ground handling agent की job यह देख जाएगी दोस्तों देखिए ground handling agent कतर aviation services दोहा कतर cargo and airport operation अब इस पर आप किलिक कीजिए इसकी सारी details आपको यहां दिखाई देगी दोस्तों यह pop up आता है बार बार आप इसे हटा सकते हैं यह देखिए दोस्तों closing date जो है इसकी 36-22 है ठीक है यहां जो apply लिखा है यहां से आप apply कर सकते हैं इसकी सारी details नीचे लिखी हुई आप पढ़ सकते हैं दोस्तों अगर आपको English में कोई problem हो रही है तो आप इसे translate करके भी पढ़ सकते हैं दोस्तों ठीक है हाई स्कूल की qualification चाहिए इसको बाकिया सारी चीजे लिखे हुई है minimum one year experience लिखा तो कोई जरूरी नहीं यह फ्रेशर को भी ले लेते हैं दोस्तों आप घबरायेगा मत आप apply जरूर गीजेगा able to communicate in English लिखाव है कोई ज़्यादा जरूरत नहीं है हलके फुल की English चाहिए होती है हलके फुल के English में जो सवालों के जवाब देने होते हैं जिसको नहीं आती वो भी यहाँ पर जौब कर लेते मैं जौब कर चुका हूँ इसलिए मेरे को यहां का दोस्तों सब कुछ पता है आपको मैं इस जौब के लिए बहुत अच्छे तरीके से गाइड करूँगा दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा ठीक है अब यह जो अप्लाई का बटन है अप्लाई नाओ आप यहाँ पे आके अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों इसके बाद यह पेज खुल गया देख सकते हैं इसके अंदर जितने भी स्टैप है यह पूरे करने आपको फॉर्म फिल करना है दोस्तों ठीक है यहां पे एक्सेप्ट पे क्लिक कीजिए अब यह नेक्स्ट पेज खुल गया अगर आपकी लिंक्टिन प्रफाइल है दोस्त पूरा फॉर्म भरिए दोस्तों यह पूरा फॉर्म भरिएगा आपका नाम एड्रेस वगयरा रेजिदेंस कंट्री सब कुछ नेशनल्टी जो भी इसके अंदर पूछा जाए न वो सब कुछ भरिएगा दोस्तों सबसे पहले अपना इमेल बना लीजिएगा ठीक है इमेल पूरा फॉर्म आपको भरना है दोस्तों यहां से ठीक है कंटीनु करते जाएंगे आगे आपका पूरा फॉर्म फील होता जाएगा इसके अंदर एक आईड़ी भी बनानी होगी आपको वह मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूँआ किस तरीके से इसमें फॉर्म भ परने की वीडियो बनाऊंगा दोस्तों और आप सभी इसके अंदर अपलाई जरूर कीजिएगा दोस्तों काफी लोग मुझसे पूछते रहते हैं लोडर की जोब कहा है क्या है कब निकलेगी तो यह दोस्तों आपके लिए लोडर की जोब निकल चुकी है और दो महीने का आपको समय मिल रहा है इसके अंदर आप आराम से अपलाई कीजिए कोई डरने वाली बात नहीं है अगर कोई भी आपका सवाल कुछ भी हो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं या फिर मेरे टेलीग्राम गुरूप पर आकर जूड सकते हैं वहाँ पे मैं आपके सवालो से रिलेटेड आपको देते रहेंगे बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने का इंतजार कीजिए अगले वीडियो का पूरा फॉर्म भरने की मैं अगले वीडियो चल्दी ही बनाऊंगा दोस्तों धन्यवाद नमस्कार